Welcome everyone, I am Rajneesh. आज के हम लोग इस वीडियो लेक्चर में देखेंगे demolition क्या होता है और इसका method, process और प्रिकॉशन। प्रिकॉशन का मतलब है कौन-कौन सी सावधानियाँ बरतनी चाहिए जब हम लोग demolition का काम करेंगे। Demolition is the opposite word of construction. Construction में किसी भी स्ट्रक्चर का, घर का निर्माण किया जाता है, यानी ग्राउंड लेवल से, जीएल से हम लोग ऊपर की तरफ कंस्ट्रक्ट करते हैं। पहले first floor, second floor, third floor, मतलब ग्राउंड फ्लोर से स्टार्ट होता है और, अ, नंबर ऑफ स्टोरेज का हम लोग कंस्ट्रक्शन करते हैं। बट demolition में क्या होता है, बना हुआ स्ट्रक्चर या बना हुआ घर को हम लोग तोड़ देते हैं, ठीक है, तोड़ने का काम किया जाता है, उसी को demolition बोलते हैं। हम लोग demolition करते क्यों हैं? Demolition का ज़रूरत होता है जब कोई बिल्डिंग बहुत ज़्यादा पुराना हो जाता है तो, अ, उसका लाइफ कंप्लीट हो गया, उसका फंक्शन कंप्लीट हो गया, उसकी सर्विस जो स्पैन था, लाइफ था, वो कंप्लीट हो जाता है, तो वो कभी भी किसी भी टाइम कोलैप्स कर सक-, कर सकता है, जिसके कारण लाइफ जो है वो, अ, नुकसान पहुंच सकता है, ठीक है। इट, तो उस सिचुएशन में हम लोग क्या करते हैं, बिल्डिंग को टूटने से पहले ही उसको तोड़ देते हैं, अदरवाइज किसी भी टाइम में टूटेगा तो, अ, लाइफ को और ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है, इसीलिए हम लोग demolition का काम करते हैं। और कभी-कभी पुराने घर को तोड़कर नया एक्सपेंशन मॉडर्न, मॉडर्न घर बनाया जाता है, उस सिचुएशन में भी demolition का काम करते हैं। तो देखना demolition कहते किसको हैं। Demolition means destruction, it is opposite of construction. Demolition का मतलब होता है डिस्ट्रक्ट करना, हटाना, और ये अपोजिट वर्ड है कंस्ट्रक्शन का, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड में देखना, demolition of building is the process of dismantle, dismantling. Dismantling का मतलब होता है उसको पार्ट बाय पार्ट हटा देना या तोड़ देना, और destroying of a structure after its life. जब किसी भी स्ट्रक्चर का लाइफ कंप्लीट हो जाता है, यानी उसका जीवन पूरा कंप्लीट हो जाता है, उसका सर्विस या फंक्शन जितने समय के लिए हम लोग, अ, मानकर चले थे, अगर वो पूरा हो जाता है तो उस समय वो कभी भी कोलैप्स कर सकता है, और अचानक कोलैप्स करेगा तो बहुत सारे लाइफ चले जाएंगे, और उस चीज़ को रोकने के लिए हम लोग बिल्डिंग को डिमोलिश कर देते हैं, यानी तोड़ दिया जाता है। हम लोग तोड़ते क्यों हैं, पर्पस ऑफ demolition क्या है, क्यों बिल्डिंग को तोड़ा जाता है, तो to, uh, remove very old building which may fall down any time. तो कोई भी बिल्डिंग जो बहुत ज़्यादा पुराना हो चुका है, उसका लाइफ कंप्लीट हो चुका है, जो कभी भी टूट कर गिर सकता है, नीचे आ सकता है किसी भी टाइम, तो उसको तोड़ दिया जाता है, ठीक है। और हम लोग क्या करते हैं, कभी-कभी to convert old building into modern residence, जो ओल्ड बिल्डिंग है उसको न्यू रेसिडेंस में, नए, अ, घर बनाने में, अ, तोड़ा जाता है, यानी ओल्ड बिल्डिंग को तोड़कर नया घर बनाने की ज़रूरत होती है, तब हम लोग demolition कर, करते हैं या किया जाता है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि demolition क्या होता है। Demolition is the opposite of construction. Next अब हम लोग स्लाइड देखते हैं।
ठीक है, तो देखना नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग कितने method से demolition कर सकते हैं। पहला होता है हैंड demolition, दूसरा होता है मशीन demolition और तीसरा है control blasting demolition. Hand demolition में हैमर, क्रॉबार या छोटे-छोटे इंस्ट्रूमेंट जो हैंड से ऑपरेट किया जा सकता है उसके हेल्प से बिल्डिंग को तोड़ा जाता है। ठीक है, एक मंजिला या जनरली दो मंजिला बिल्डिंग को हम लोग हैंड demolition करते हैं, यानी पहले सबसे ऊपर वाले फ्लोर को, उसके बाद उसके नीचे वाले फ्लोर को और सबसे अंतिम में जो ग्राउंड फ्लोर होगा उसको तोड़ देते हैं। मशीन demolition में मशीन का यूज़ किया जाता है demolition करने के लिए, ठीक है, और कंट्रोल ब्लास्टिंग में एक्सप्लोजिव का, यानी जो एक्सप्लोड करने वाले, बोल सकते हो कि बॉम्ब का यूज़ करते हैं, एक्सप्लोड करके हम लोग बिल्डिंग को हटा देते हैं, बट वो कंट्रोल होता है। जैसे तैसे एक्सप्लोड करेंगे तो जिस बिल्डिंग को तोड़ना चाहते हैं उसके साथ साथ अगल बगल का भी बिल्डिंग टूट जाएगा, उसको ब्लास्ट बोला जाता है। लेकिन हम लोग कंट्रोल ब्लास्टिंग करेंगे, ठीक है, मतलब कंट्रोल मतलब जिस बिल्डिंग को हम लोग टारगेट करेंगे सिर्फ उसी बिल्डिंग को तोड़ेंगे ब्लास्ट के द्वारा। तो I hope आपको समझ में आया होगा तीन method, हैंड, मशीन और कंट्रोल ब्लास्टिंग। नेक्स्ट में देखो हैंड आ, क्या होता है, हैंड demolition क्या होता है। सिंगल स्टोरे और टू स्टोरे, यानी एक मंजिला बिल्डिंग और दो मंजिला building generally demolished by this method, यानी जो एक मंजिला या दो मंजिला बिल्डिंग होता है उसको हम लोग हैंड demolition से तोड़ते हैं, ठीक है, generally demolished by this method. In this method manual tools, manual tools का मतलब होता है जो इंसान जिसको चला सकता है, यानी इंसान के द्वारा जिस मशीन को चलाया जा सकता है उसको मैनुअल टूल्स बोलते हैं। Which is portable, portable का मतलब है जिसको एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाया जा सके। पोर्टेबल वैसा डिवाइस या वैसा मशीन होता है जिसको आसानी से उठाकर एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जाता है, ठीक है। पोर्टेबल का मतलब होता है हैंडी, जो हाथ से उठाकर एक जगह दूसरे जगह ले जा सकते हो। Such as large hammer, crowbar, spade, jack hammer, ETC. तो देखना ध्यान से uh, क्या बोलना चाह रहे हैं कि इस method में हम लोग लार्ज हैमर का यूज़ करेंगे, क्रॉ बार का यूज़ करेंगे, स्पेड का यूज़ करेंगे और जैक हैमर का यूज़ करेंगे और हैंड demolition कर दिया जाएगा। एक स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड में देखना, इसमें हम लार्ज हैमर को, क्रॉ बार को, स्पेड को, जैक हैमर को शो किए, इमेज के रूप में उसको दिखाते हैं, ठीक है। थोड़ा वेट कर लो। In this method building is demolished in reverse order to construction, मतलब जब हम लोग कंस्ट्रक्शन करते हैं तो ग्राउंड फ्लोर से के बाद हम लोग फर्स्ट फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर के बाद सेकंड, सेकंड के बाद थर्ड फ्लोर में जाते हैं। लेकिन इसमें सबसे पहले थर्ड फ्लोर को तोड़ा जाता है, उसके बाद सेकंड फ्लोर को, उसके बाद ग्राउंड फ्लोर या फर्स्ट फ्लोर, जिस तरह से भी हो, ये रिवर्स ऑर्डर में डिसकंस्ट्रक्शन किया जाता है। नेक्स्ट देखना, इस स्लाइड में आपको दिखाते हैं कि जब हम लोग हैंड demolition करेंगे तो इसमें लार्ज हैमर का यूज़ करेंगे, स्पेड बोला जाता है इसको, इसको क्रॉ बार और इसको जैक हैमर बोला जाता है, ठीक है। जो यहाँ पे हम मेंशन किए थे, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, लेट मी इरेज इट, देखना यहाँ पे आपको दिख रहा है जैक हैमर, तो ये है जैक हैमर। ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे एक मशीन है, इसी को जैक हैमर बोलते हैं। इसको क्रॉ बार बोला जाता है, इसको आ, हम लोग बोलते हैं हैमर, लार्ज हैमर, और इसको स्पेड। इसके हेल्प से मटेरियल जो टूट चुका है उसको हटाया जाता है। ये हार्ड मटेरियल को फास्ट तरीके से तोड़ने का अच्छा process है। ये क्रॉ बार से हम लोग क्या करते हैं कि लार्ज, ये ऑलरेडी हम बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में पढ़ा चुके हैं, ठीक है। इसमें हम लोग हाई वेट का जो मटेरियल है उसको उठाने के लिए या एक जगह से दो जगह तक रोल कराने के लिए इसका यूज़ करते हैं, ठीक है, क्रॉ बार का। तो I hope आपको ये समझ में आया, आ गया होगा हैंड demolition क्या होता है। हैंड demolition में हैंड टूल्स या मैनुअल टूल्स, या हैंड टूल्स या मैनुअल टूल्स को भी आप हैंड टूल्स या हैंडी टूल्स बोल सकते हो। हैंडी टूल्स मतलब जो हाथ से, मैनुअल का मतलब होता है आदमी के द्वारा ऑपरेट किया गया टूल्स, ठीक है। और ये क्या होता है, रिवर्स ऑर्डर ऑफ कंस्ट्रक्शन। जो demolition होता है, जो हम वो डिमोलिस्ट करते हैं वो रिवर्स ऑर्डर में करते हैं। किसके रिवर्स ऑर्डर में? कंस्ट्रक्शन के रिवर्स ऑर्डर में। अगर पांच मंजिला इमारत है तो पहले फिफ्थ फ्लोर को तोड़ेंगे, फिर फोर्थ, फिर थर्ड, इस तरह से हैंड demolition किया जाएगा। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। आप चाहे तो इसको, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आपको इसका पीडीएफ जो है ऑलरेडी व्हाट्सएप ग्रुप में भेज दिया गया है। नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं मशीन demolition. मशीन demolition में एक रेकिंग बॉल होता है, उसका यूज़ किया जाता है मशीन demolition में। पहले एक्सप्लेन कर देते हैं, फिर जो लिखा हुआ है उसको समझा देंगे बोलकर। देखो ये रेकिंग बॉल विथ क्रेन है। ये रेकिंग बॉल को देखना, यहाँ पे आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, लेट मी शो यू. ये जो रेकिंग बॉल है, इस रेकिंग बॉल को हम लोग पीछे की तरफ ले जाते हैं और उसके बाद फिर उसको छोड़ दिया जाता है। तो ये जाता है और जिस भी बिल्डिंग पे तोड़ना है, जिस भी पार्ट को तोड़ना है, वहाँ पे जाकर फोर्स के साथ स्ट्राइक करता है और वो पार्ट टूट जाता है। यहाँ पे देखना, इसको हम लोग पहले पीछे की तरफ ले जाएंगे और उसके बाद फिर छोड़ दिया जाएगा, तो ये आगे की तरफ जाएगा और जाकर बिल्डिंग के पार्ट में स्ट्राइक करेगा और वो पार्ट टूट जाएगा, ठीक है। तो ये कहलाता है मशीन demolition. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, आसानी से इजी है, समझने लायक है। देखना मशीन demolition में हम लोग क्या करते हैं कि large building require machine demolition. जो लार्ज बिल्डिंग होता है, लार्ज बिल्डिंग को अगर आप हैंड demolition करोगे तो it will take long time, तीन चार पाँच या छः महीने का टाइम लग जाएगा demolition में, और लेबर का चार्ज भी बहुत लगेगा। तो मशीन demolition करना ज़्यादा आसान होता है जब बिल्डिंग लार्ज हो, ठीक है। तो large building require machine demolition. The building with great height up to six to seven storey demolished by crane with raking ball. हम लोग आ, क्या करते हैं कि एक क्रेन रहता है और उस क्रेन में देखना यहाँ पे आ, एक क्रेन होता है और रेकिंग वॉल होता है, वो दो चीज़ों का यूज़ किया जाता है। तो देखना यहाँ पे ये क्रेन था, ये इसको क्रेन बोलते हैं, इस पूरा सिस्टम को क्रेन बोला जाता है, और ये रेकिंग बॉल है। Let me show you, let me explain one more time. ये रेकिंग बॉल है और ये रिमेनिंग जो पार्ट है इसको बोला जाता है क्रेन। क्रेन और रेकिंग बॉल के हेल्प से demolition किया जाता है, जिसको हम लोग मशीन demolition बोलते हैं। और भी डिफरेंट तरह के मशीन होते हैं जिसके द्वारा demolition किया जाता है बिल्डिंग का, ठीक है। तो देखना नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, पहला पॉइंट हो गया था कि लार्ज बिल्डिंग को हम लोग क्रेन और रेकिंग बॉल के हेल्प से तोड़ते हैं। देखना the wrecking ball is huge steel ball. Wrecking ball क्या होता है, एक बहुत बड़ा स्टील बॉल होता है, hanging from the steel rope, जो स्टील रोप से, रोप का मतलब होता है रस्सी से लटका रहता है। The steel ball is pulled and release towards the building. हम लोग क्या करते हैं, बॉल को पुल करते हैं और रिलीज कर देते हैं बिल्डिंग के तरफ। The steel ball with force strike the building and the part of building demolished, ठीक है। तो जहां पे स्ट्राइक होता है वो बिल्डिंग टूट जाता है। Let me explain one more time. देखना the wrecking ball is a huge steel ball. जो रेकिंग बॉल होता है एक बहुत बड़ा स्टील बॉल होता है, hanging from a steel rope, जो स्टील के रस्सी से लटकते रहता है। उसके बाद देखना the steel ball is pulled, steel ball को खींचा जाता है मतलब और रिलीज किया जाता है, release towards the building. Release कहने का मतलब है छोड़ देते हैं, किसकी तरफ, बिल्डिंग के तरफ। The steel ball with force strike the building and the part of the building demolished, और जो बिल्डिंग का पार्ट होता है वो क्या होता है, डिमोलिश्ड हो जाता है, टूट जाता है, ठीक है। इस तरह से बिल्डिंग को तोड़ दिया जाता है। नेक्स्ट अब हम लोग समझ गए होंगे, हो, आ, समझ गए होंगे रेकिंग बॉल और क्रेन के हेल्प से कैसे हम लोग मशीन demolition करते हैं। नेक्स्ट ठीक लास्ट है कंट्रोल्ड ब्लास्टिंग। कंट्रोल ब्लास्टिंग से भी बिल्डिंग को तोड़ा जाता है। जब लार्ज बिल्डिंग होता है तो हम लोग कंट्रोल ब्लास्टिंग करते हैं और ये कुछ मिनट में ही, एक या दो मिनट में बहुत बड़े बड़े बिल्डिंग को तोड़ दिया जाता है। देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये एक्चुअली बहुत सारे पिक्चर का सीरीज है। पहला पिक्चर, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौ, दस, ग्यारह, बारह और तेरह, इस तरह से पिक्चर लिया गया। मतलब these are the different picture. सबसे पहले इसमें जो एक्सप्लोजिव है वो लगाया गया। पहला सेकंड में एक्सप्लोजिव हल्का सा जो एक्सप्लोड किया फोटो है, फिर दूसरा सेकंड, मतलब ये एक सेकंड दो सेकंड में ही पूरा का पूरा चिमनी है वो कोलैप्स हो गया है, ठीक है। और इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, कंट्रोल ब्लास्ट करके demolition करते हैं। देखना यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा कंट्रोल ब्लास्टिंग यानी एक्सप्लोजन का यूज़ करते हैं और एक्सप्लोजन के हेल्प से पूरा का पूरा बिल्डिंग को कोलैप्स करा दिया जाता है, पूरा का पूरा बिल्डिंग को तोड़ देते हैं। हम लोग कोशिश करते हैं कि जो आसपास वाला बिल्डिंग है वहाँ पे कोई क्षति या नुकसान ना पहुँचे। जिस बिल्डिंग को भी तोड़ने जा रहे हैं, जिस भी बिल्डिंग को डेमोलिश किया जाता है, सिर्फ वही बिल्डिंग टूटे, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे प्रिकॉशन देखने की ज़रूरत होती है, बहुत सारी बातों का ध्यान रखा जाता है। देखना ये बिल्डिंग है डेमोलिश हो गया। नेक्स्ट देखो एक, एक और है स्लाइड यहाँ पे, देखो बिल्डिंग को किस तरह से डेमोलिश किया गया। दो बिल्डिंग है, दोनों बिल्डिंग को विद इन वन और टू मिनट पूरा का पूरा तोड़ दिया जाता है with the help of control blasting. देखना यहाँ पे कंट्रोल ब्लास्टिंग में क्या करते हैं, देखो the method of demolition by blasting is called implosion. Implosion होता है कंट्रोल ब्लास्टिंग को इम्प्लोजन बोलते हैं, अदरवाइज इसको एक्सप्लोजिव बोला जाएगा या एक्सप्लोड कहेंगे। इम्प्लोजन uh, का मतलब क्या होता है? इम्प्लोजन का मतलब होता है कंट्रोल ब्लास्टिंग, यानी ब्लास्टिंग हम लोग के कंट्रोल में है, जो तोड़ना चाहे वही टूटे। जैसे अगर किसी कॉलम को तोड़ना चाहे तो सिर्फ वो कॉलम टूटे, ठीक है। कॉलम बीम में हम लोग एक्सप्लोजिव लगाकर बिल्डिंग को तोड़ देते हैं, पूरा बिल्डिंग नीचे गिर जाता है। तो इम्प्लोजन अगर कोई पूछता है कि what is the meaning of implosion, तो इम्प्लोजन का मतलब होता है कंट्रोल ब्लास्टिंग। इम्प्लोजन का मतलब होता है कंट्रोल ब्लास्टिंग, ठीक है। अगर कंट्रोल ब्लास्ट करेंगे तो वो कहलाएगा, क्या कहलाएगा? इम्प्लोजन कहलाएगा। देखना the method of demolition by blasting is called implosion. तो ब्लास्टिंग से जो हम लोग demolition करते हैं और वो कैसा होता है? कंट्रोल्ड होता है, ठीक है, कंट्रोल्ड होता है, तो उसी को, उसी को इम्प्लोजन कहा जाता है। तो जब जब वर्ड इम्प्लोजन आएगा उसका मीनिंग ये समझना कि ब्लास्ट करके कुछ तोड़ा जा रहा है और वो ब्लास्ट जो है वो कंट्रोल्ड है। उसके बाद नेक्स्ट देखना, demolition of building by implosion is very fast, मतलब बहुत ही फास्ट होता है, तुरंत बिल्डिंग टूट जाता है। Large building, tall chimney and some small structure nowadays demolished by this method. यानी कंट्रोल demolition का यूज आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है। जनरली हम लोग किस में यूज करते हैं, तो chimney, tall chimney, small building और लार्ज बिल्डिंग के भी demolition में इसका यूज किया जाता है। उसके बाद देखना, in this, in the implosion technique the main support of building such as column, beam, slab, uh, are fixed with explosive, explosive and when it explode the column collapse and so is the structure. क्या करते हैं कि हम लोग इस method में जो मेन इंपॉर्टेंट, uh, स्ट्रक्चर होते हैं, जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट होता है बिल्डिंग का, क्या क्या इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, कॉलम, बीम, स्लैब, इसमें हम लोग एक्सप्लोजिव लगा देते हैं और एक्सप्लोजिव लगाने के बाद इसको एक्सप्लोड कर दिया जाता है। क्या एक्सप्लोड होता है, तो कॉलम एक्सप्लोड होता है, बीम एक्सप्लोड होता है, तो the column collapse as so structure, ठीक है, जैसे ही कॉलम कोलैप्स होता है वैसे ही स्ट्रक्चर भी कोलैप्स हो जाता है। फिर से एक बार बोल रहे हैं कि हम लोग कंट्रोल demolition में क्या करते हैं, तो जो बिल्डिंग के main component beam, column, slab होता है उसमें एक्सप्लोजिव लगाते हैं और एक्सप्लोजिव लगाकर उसको एक्सप्लोड कर देते हैं। एक्सप्लोड करने का मतलब उसमें विस्फोट कर दिया जाता है। एक्सप्लोजिव का मतलब होता है विस्फोटक, एक्सप्लोड का मतलब होता है विस्फोट, और इस तरह से पूरा का पूरा स्ट्रक्चर टूट जाता है। आप चाहो तो इसको पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नेक्स्ट, देखना, हम लोग ये ऑलरेडी देख चुके हैं किस तरह से एक्सप्लोजिव का यूज करके बिल्डिंग को तोड़ा जा रहा है। इसमें बीम, कॉलम, स्लैब में एक्सप्लोजन किए हैं और एक्सप्लोजन जो किया जाता है वो सीक्वेंस में किया जाता है। पहला सेकंड में क्या टूटेगा, सेकंड सेकंड में क्या टूटेगा, तीसरे सेकंड में क्या टूटेगा, ये ऑलरेडी ये सब चीज़ों का प्लानिंग कर लिया जाता है, ठीक है। कहाँ पे एक्सप्लोजिव लगाना है अच्छे से सर्वे किया जाता है, उसके बाद हम लोग एक्सप्लोजिव लगाते हैं बीम, कॉलम, स्लैब में। नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये कि प्रिकॉशन ड्यूरिंग demolition, मतलब जब हम लोग बिल्डिंग को डिमोलिश करेंगे तो उस टाइम में क्या-क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए। तो following precaution are take, take, टेकन या टेक्स ड्यूरिंग demolition. ये फॉलोइंग प्रिकॉशन है जिसका हमको, हम लोगों को लेना चाहिए या इन इन सावधानियों को बरतना चाहिए जब हम लोग बिल्डिंग को डिमोलिश करेंगे। फर्स्ट है केयरफुल स्टडी ऑफ बिल्डिंग। हम लोग को बिल्डिंग का अच्छे से स्टडी कर लेना चाहिए, बिल्डिंग कितना मजबूत है, अगर बिल्डिंग में कहीं पे वुड यानी टिम्बर या लोहे का कुछ रखा हुआ है तो उसको हटा देना चाहिए। कोशिश करना चाहिए कि बिल्डिंग अच्छे से कोलैप्स हो जाए तो उसको अच्छे से केयरफुल स्टडी करना चाहिए, बिल्डिंग को देख लेना चाहिए कि कॉलम किस कॉलम को तोड़ना है, ये सब अच्छे से सर्वे करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखना enough space for swinging of the wrecking ball must be available, यानी जो रेकिंग बॉल होता है, स्टील का ह्यूज बॉल होता है, उसको स्विंग करने के लिए एक अच्छा स्पेस होना चाहिए। यानी जिस बिल्डिंग को तोड़ना चाहते हैं वहीं पे स्ट्राइक करे और जब वो वापस वहाँ से स्ट्राइक करके आए तो उसको स्विंग करने के लिए इनफ स्पेस अवेलेबल होना चाहिए। ये नहीं कि जिस बिल्डिंग को तोड़ रहे हैं वो टूट जाए, उसके साथ साथ अगल बगल वाला बिल्डिंग में भी कुछ क्षति पहुंचे, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम लोग के पास इनफ स्पेस होना चाहिए, ठीक है। तो I hope दो पॉइंट समझ में आ गया होगा। तीसरा, enclosing the surrounding area by sufficiently high metallic sheet. जिस बिल्डिंग को आप तोड़ रहे हैं उसके आसपास का जो एरिया होगा उस एरिया को स्टील यानी मेटल के सीट से घेर लग, घेरा लगा देना चाहिए ताकि अगल बगल अगल बगल का जो बिल्डिंग है वो सुरक्षित रह सके। इनक्लोज का मतलब है क्लोज कर देना चाहिए सराउंडिंग एरिया को, किससे, मेटेलिक सीट से, हाई मेटेलिक सीट से आ, कर देना चाहिए सेफ। तो इससे क्या होगा कि अगल बगल का बिल्डिंग है वो ज़्यादा सुरक्षित रहेगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट फोर देखना, इरेज कर देते हैं इसको। फोर पॉइंट में है इम्पटिंग द सराउंडिंग एरिया, मतलब घर तो आप खाली करवा दें क्योंकि मान लो कि कुछ दुर्घटना हो जाए तो बिल्डिंग टूटे, किसी का जान ना जाए। मतलब जिस भी पार्ट में देखना यहाँ पे क्या बोलना चाह रहे हैं, मान लो कि आप यहाँ ये दो बिल्डिंग को एक्सप्लोड करा रहे हो तो अगल बगल का जो बिल्डिंग में लोग रहेंगे उसको आपको खाली करा देना चाहिए। अगर गलती से कुछ अनहोनी हो जाए, अनवांटेड सिचुएशन क्रिएट हो जाए तो उसमें घर गिरे, घर टूटे, ना कि लोगों का जान जाए, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि आ, प्रो मतलब इम्पटिंग कर देना सराउंडिंग एरिया को, सराउंडिंग एरिया जो अगल बगल वाले घर होंगे उसको खाली करवा देना है। Proper planning of locating the explosive, जो भी आप एक्सप्लोजिव लगाओगे यानी जो भी विस्फोटक लगाया जाएगा उसका प्रॉपर प्लानिंग होना चाहिए। प्लानिंग कहने का मतलब है कहाँ कहाँ पे एक्सप्लोजिव लगेगा ये आप uh, अच्छे से पहले ही स्टडी कर लें, ठीक है। Proper planning of, let me let me read it, proper planning of location या locating the explosive, beam column, जहां जहां पे भी आपको एक्सप्लोजिव लगाना है आपको अच्छे से प्लानिंग कर लेना चाहिए, ठीक है। उसके बाद सिक्स्थ पॉइंट है proper planning of sequence of explosion. एक सेकंड में कौन सा कॉलम टूटेगा, दूसरे सेकंड में कौन सा कॉलम टूटेगा, तीसरे सेकंड में कौन सा कॉलम टूटेगा, इसका अच्छे से केयरफुल स्टडी होना चाहिए, तभी जो बिल्डिंग जहां पे टूटेगा वहीं पे गिरेगा, अदरवाइज इधर उधर टिल्ट कर जाएगा। मतलब ये बिल्डिंग टूटने के बाद जस्ट नीचे कोलैप्स करना चाहिए, ना कि इधर उधर टिल्ट हो जाए, बहुत ज़्यादा इसका डेब्रिस यानी टुकड़ा है वो बहुत दूर तक नहीं जाना चाहिए, बिल्डिंग के आसपास एरिया में ही ये रहना चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर सीक्वेंस में एक्सप्लोजन कराना होगा, ठीक है। तो इसका भी अच्छे से हम लोग को तैयारी कर लेना चाहिए। और सबसे लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर कोई प्लान या कोई एक्शन रॉन्ग हो जाए तो उस रॉन्ग प्लान के लिए या रॉन्ग एक्शन के लिए या कुछ अनहोनी के लिए हम लोग को पहले से ही तैयार रहना चाहिए, ठीक है। मतलब action plan already prepared if implosion goes wrong और ओनली पार्शियल एक्सप्लोजन अकर, यानी एम्बुलेंस वगैरह को आसपास में लाकर खड़ा कर देना चाहिए, फायर ब्रिगेड वालों को कॉल करके बता देना चाहिए कि इस टाइम पे एक्सप्लोजन करने जा रहे हैं, अगर कुछ अनवांटेड सिचुएशन क्रिएट हुआ तो आप इमीडिएट आ सको। तो ये सब जो है एक्शन प्लान आपको पहले से ही तैयार रखना चाहिए, ठीक है। बेटर होगा कि दो चार पाँच एम्बुलेंस वहाँ पे रखा जाए, फायर फाइटर का भी कुछ जो व्हीकल्स है, मतलब क्या बोलते हैं उसको, दमकल जो गाड़ी वाड़ी आता है पानी के साथ आग बुझाने के लिए, उसको भी एक दो वहाँ पे आसपास में रखना चाहिए। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा कि कौन-कौन सा प्रिकॉशन लेना चाहिए जब हम लोग बिल्डिंग को डेमोलिश करते हैं। पहले तो बिल्डिंग को बहुत अच्छे से स्टडी करेंगे, केयरफुल स्टडी किया जाएगा, किस तरह का बिल्डिंग है, कहाँ पे कितना मोटा कॉलम है, बीम है, इसके बारे में स्टडी करना है। इनफ स्पेस रखना है रेकिंग वॉल के मूवमेंट के लिए, इनक्लोज कर देना है सराउंडिंग एरिया को विथ मेटेलिक सीट। अच्छा, जो आसपास का घर होगा उसको खाली करवा देना है, प्रॉपर प्लानिंग करके एक्सप्लोजिव को लगाना है, कैसे किस सीक्वेंस में एक्सप्लोजन होगा इसका भी प्लानिंग कर लेना है, और एम्बुलेंस वगैरह को भी आपको पास में बुलाकर रखना चाहिए कोई, ताकि कोई अगर दुर्घटना हो जाए तो उसको आसानी से निपटा जा सके। तो I hope ये समझ गए होंगे। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, जहाँ पे कुछ और इम्पोर्टेंट टॉपिक को कवर करेंगे, ठीक है। Thank you.